में हिंदु नहीं हूं इस बाrand तरे आपके Aíग है और धुरल को मैंने के लिए अपने पूर वजह लड़ना हो तो हिंदू जए और अधिकार के बात हो तो हम सुद्र हैं हमारे अधिकार नहीं है तो ऐसा हिंदू राष्ट हम को नहीं चाहिए, मैं भश्यमानी करने लगा हूं वाज गिजमावा जैसे आसाराम गया जैसे राम रख़ां गया वह भी जैए गए ने करने वाला है ऐसे लोगों की जिगाश जेल में है देखिए हिंदुलाश इसलिया बनाना चाहते हैं कि ये देवदासी की पर्था दुवारा का चलाना चाहते हैं ये जोगनी की पर्था फिर दुवारा चलाना चाहते हैं सच्चाई में बता रहूं, आप इनके थ्यास उठा के देगिए, देवदासी, प्रभूदासी, जोगनी परता क्या थी, ये परंपरा इस देश में रही है, और अभी ये परंपरा कहतम हुई है, फिर दुवारा इस परंपरा को लाना चाहते हैं, और एक परंपरा इस देश म को पूछ रही हैं कि आप मुझे पूछ रहे कि आपको पूछे हैं कि हिंदू राष्ट्रास्राइश NO to Works लिए उसथ जडर गने भंई कर देश देश चला है एक चया बेखने वाले व्यक्ति को अगती और पर्धानमंत्री बना दिया जाता है एक महिला को जिसको initiat कोई कोपी नहीं क्या गया है अगर सच्चाई अगर फंडामेंटल चीज किसी देश ने पहले अगर लागू कर ली जाएंगी तो क्या उससे हम कोई लाए नहीं ले सकते हैं इंदु राष्ट कभी नहीं बना था पहले ना कभी बनेगा इस देश में अखंड भारत है ये भार के लगवग 97 परसेंट लोगों के अधिकार जिंदे हैं अगर ये हिंदु राष्ट बना तो आप देख लेना मनुश्मिर्थी को लेकर आएंगे और मनुश्मिर्थी एक ऐसा गरंत था जो IPC रिप्लेस किया गया था पहले वो मनुश्मिर्थी था और मनुश्मिर्थी में इनसान को इनसान नहीं समझा गया वाँ भेदवाव हुआ करता था ऐसे यह जैसे ब्रहम्मन इनके मनुश्मिर्थी में ऐसी बरा रखा है और ऐसे मानस में ब्रहता बिंदों को तोड़ रहे हैं देखिए कोई तोडने का काम निकल भारत के सविधान को मानने का काम करते हैं सब खतम हो चुकी है सविधान के आने के बाद में आर्टिकल 13 वाली बात करता है अब यह हिंदू राश इसलिए बनाना चाहते हैं क्योंकि यह लोग फिर दुवारा अपने जो एक जूटा इनका एहम था उसको जिन्दा रखना चाहते हैं और इस देश में धरम के नाम पर करना चाहते हैं ऐसा बिलकुल नहीं होगा रहेगा सब्दान से देश चलता है सब्दान से सब्दान से संस्था सब्तरों कि raid गोती हैHaon mij होती हैं उनको पर पष्षी ने निकाली गई रिंदर पर पर पडची निकाल लेते हैं और मेरा भविश्यमानी है मैं भी भश्चमानी करने लगाँ आसतर उसको देख के ते इस साल के आदमी को कि वो जेल जायेगा जैसे आसाराम गया जैसे राम रहिंग वो भी जेल जायेगा देखना उसका भाई तो जेल जाने वाला है तो इसका मतलब बावा के पीछे पड़े हैं आपको समझना पड़ेगा बावा तो एक हुए देश के अंदर बावा साथ डॉक्टर अंबेट कर यह धोंगी जितने लोग है जो अपना आपको दावा बोलने काम करते हैं ऐसे लोगों की जिएल में हैं क्योंकि सविधान इनको लोगों के परचे कटवाता हूं और आज जिन जेल में बेजने का काम करते हैं अभी बचकर आगए भाराश्ते फिर दुवारा फसेंगे तो फिर उनको अंदर डाला जाएगा वो जेल जाएंगे हमारी भविश्यमानी हैं अम्बेटकरवादी लोग जो कहते हैं वो करते है हम जब धिरंदर साथ्त्री के पीछे नहीं पड़े हैं हम उस इंसान के पीछे पड़ते हैं जो इनसान इस देश में मानपता को खराब कर रहा है जो आदम यह कह रहा है कि दो लोटा दूज चढ़ा कर आपका बच्छा पास हो जाएगा क्या वो कह रहा है कि आपकी बीमार जागलपन के जो मुख्या उसको जेल में पहुचाना चाहिए जब तक ऐसे मुख्या को जेल में नहीं पहुचाए जाएगा यह पावल करते जले जाएंगा बिल्कुल गायब हो रहे हैं मैं बतानों आप बहुत बड़ा सडियंत निकलने वाला है यह सडियंत कारी लोग है इनके पीछे सरकारे हैं तो कि सरकार को फाइदा देते हैं आपने देखा ईगा को आपने राम रहीम को देखाओगा आपने आसा डाम को देखाओगुऑ आसा राम की जितनी भी सवाय घ्येकर पी बहरत है इंडिया है को मैं इस देश को सभी धान को मानतों मैं मैंनुम मैं इंसान हुए आपको आपके शूद्रों को पता लग गया कि सूद्र कौन है सब को पता लग गया कि सूद्र कौन है अब इनके सबसे बड़े जो ब्रहमन है जो आरेसेस का सबसे बड़ा ब्रहमन है जो सब लोगों को मानता है उसने उसको भी कहना पड़ा कि जातीवाद जो बनाया है जातीवाद ये ब्रहमनों ने बनाया है पंडितों ने पंडितों ने पंडितों ब्रहमन ये की है आप लोगों को आज ही पता लगा है हम तो लोगों को समझाते आ रहें बावा साव डॉक्ट अंबेट करने समझा दिया था कि हिंदु धरम में पैदा होना मेरे बस की बात नहीं थी मगर में हिंदु धरम में मरूंगा नहीं सनातनी कौन है वो ठेका लें अपना कौन है देखिए म मैं भारत की बात करता हूं मैं सविधान की बात करता हूं आप सविधान की बात करेंगे तो अच्छी बात होगी आप धरम की बात करेंगे तो धरम के नाम पर बहुत सारे लोगों को जाजा दिन तक गुलाम बनाए रहा जादकता है तो हम जादा दिन तक लोगों को गुला सब्सक्राइब करने लोगों बताना चाहते हैं कि अब लोग जूते पहनने लगे लोगों को ऐसे गुरू को नहीं चाहिए हमों जो अपने student का अंगूटा कारता हो ये जातिवाजी बिवस्ता के लोग ये मनुवाजी बिवस्ता के लोग ये भारत के सविधान को कमजोर करना चाहते है तो कि भारत का सविधान हर व्यक्ति को ताकत देता है हर व्यक्ति को मजबूत बनाता है हर व्यक्ति को ससक्त बनाता है, हर महिला को ससक्त बनाता है, भारत का सविधान हर व्यक्ति को आईएज, PCS, डॉक्टर, इंजीनियर, प्रॉफेसर, जज, वकिल यहां तक की देश का प्रधानमंत्री, देश का राश्पती बनने का मौका देता है, अधिकार देता है, इनके ग वोटिंग के लिए भाही माँगेंगे, हिंदु मना लेंगे, मुशलमानों से लड़ना हो तो हिंदु मनाएंगे, अधिकार की बात हो, तो हम सुद्र हैं, हमारे कोई अधिकार नहीं है, तो ऐसा हिंदु राष्ट हमको नहीं चाहिए, बावासा डॉक्ट्र अमबेटकर तो प्रेमबल भरत क कोई दर्म कोईधर्म नहीं है तो ये जो छो लोग कह रहे हैं पागल ये को सभयतान को पढ़ना चाहिए और पूरा सभीधान भी नहीं पढ़ना आया तो कम देशे कम प्रियंबल पढ़ लिजिए जो प्रियंबल इस्पेशल कहती है देखिए इनके गोशिच करने से कुछ होने वाला नहीं है उसका पॉसीजर होता है कोई भी चेर्ज करने का इना ऐसे नहीं कर करती है तो आप उसको परिवर्तित नहीं कर सकते हैं यह महाल बना रहे हैं दो हजार चौविस के लिए महाल बना रहे हैं महाल बनाकर यह लोगों को बताना चाहते हिंदू-मुशलमान करना चाहते हैं यह आगर दो हजार चौविस में रंदर मोधी आएंगे तो इस देश क इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपने देखा होगा जब देश आजाद हुआ और आजाद देश में सविधान लागो हुआ तो इनके पूरवजों ने बहुत ताकत लगाई थी कि देश का नाम हिंदुस्तान होना चाहिए उस पर बोटिंग हुई तो देश का नाम हुआ आर्टि तो वहां भी इनके पूरवज हार चुके थे